असलों अलेकुम दोस्तों मेरे नाम है तोसी फिजाज और आप देख रहे हैं दीजी नॉट्टिव चैनल तो गाइस रिसेर्च मेतड़ोजी के लेक्ट्टर जो वह कंटीनिव है और आज हम लेक्ट्र नुम्बर 36 में बात करेंगे साइब यहां पर निरी ठाशक्तो आप में बाताँ, सब्सक्र्मनल तो यहां पर कुछूसी जब हम लेते है कि कुछ आप अब ब्सकार्ट्र डिवन दो करने दो के लिंगा है यहां पर अनुम्बर, ब्सक्रण नाथ जो ही महारे है अनुम्मारे पास जो Areas स् उप्थ बाता थ तो अब specific का क्या मतलब है, clear about what, where, when and how the situation will be changed, तो यह सारे questions के answer में हमें, जो है objectives में लिखने चाहिए कि, अगर situation change होता है, कब होगा, क्यों होगा, तो यह questions के answer में होने चाहिए हमारे objectives में, तीक है, अब achievable होने चाहिए, able to attain the objective, knowing the resources and capacities at the disposal, तो हमें, हमारे पास, मतलब, जितने भी, जो research question है, तो उसके लिए, जो objectives हम लिखते हैं, तो वो क्या होने चाहिए, achievable होने चाहिए, तीक है, अब यहाँ पर इतनी capacity होने चाहिए, कि हमें, required outcome जो है, वो मिल सके, तीक है, अब measurable होने च चाहिए, मतलब कि, हम quantification यहाँ पर होनी चाहिए, कि हाँ, क्या हमें, यह outcomes मिलेंगे, ठीक है, हमें कुछ indicators यहाँ पर चाहिए, क्या हमें, जो required result हो मिलेगा, यह नहीं मिलेगा, ठीक है, तो measurable होने चाहिए, हमारे objectives, और इसी तरह realistic होने चाहिए, कि able to obtain the level of change reflected in the objectives, ठीक है, त feasible है यह नहीं है, ठीक है, तो गईज, आज के लिए वस इतना ही मिलते हैं, नई वडिक साथ पीस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सबस्क्राइब कीजिए, खुदा हाफेज